हेलो दोस्तों, Dipu ka kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, Dipu ka kitchen में बन रहा है पालक आलू की टेस्टी, एकदम विटामिन से भरपूर, एकदम जायकेदार बन रहा है पालक और आलू की सब्जी। तो चलिए इस रेसिपी को हम फटाफट बनाते हैं और फटाफट इसे सर्व करते हैं। तो यहाँ पर देखिए पालक को कम से कम इसे दो से तीन पानी खूब अच्छे से धो लें। तो यहाँ पर देखिए हम धोकर कुकर में रख दिए हैं और इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे और यहाँ पर एक सीटी देने के बाद बंद कर देंगे। तो यहाँ पर देखिए हमने एक कढ़ाई लिया है और इसमें डालेंगे सरसों का तेल। तो बस इस सरसों के तेल में हमें आलू फ्राई कर लेना है। तो बस इसमें आलू डालकर देखिए हम फ्राई कर लेंगे। आलू के साथ ही साथ में हम मटर भी फ्राई कर लेंगे। तो बस इसमें कुक होने के लिए इसमें नमक डाल दे रहे हैं, जिससे कि ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो जाएगा। तो बस यहाँ पर देखिए जो साग है बहुत ही अच्छे से एक सीटी में पक गए हैं। यहाँ पर देखिए मटर और आलू बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गए हैं। तो बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे किसी प्याले में निकाल लेते हैं। इसे फ्राई करने में हमें टोटल पाँच मिनट लगे हैं। और यहाँ पर देखिए तेल बचा हुआ है, तो इसमें हमें तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। तो इसमें हम एक चुटकी हींग डालेंगे और एक चौथाई चम्मच इसमें हम मेथी डालेंगे। तो बस ये देखिए हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो इसमें हम तो यहाँ पर देखिए एक प्याज, अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, इन सारे का पेस्ट है। तो इसमें हम डालकर इसे गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेते हैं और इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच लाल पाउडर डालेंगे। तो बस इसे हम मिक्स कर लेते हैं। और यहाँ पर देखिए प्याज बहुत ही अच्छे से भुना गया है। तो इसमें एक चम्मच गरम मसाला, आधा चम्मच जीरा पाउडर और आधा चम्मच पनीर मसाला डालेंगे। तो बस इन मसालों को हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इस मसालों को हम एकदम गोल्डन ब्राउन भूनेंगे। तो यहाँ पर देखिए दो मिनट हो गया है और मसाला एकदम गोल्डन ब्राउन भूनकर तैयार है। तो इसमें हम पालक का पेस्ट डालेंगे और इन मसालों के साथ हम इसे खूब अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो यहाँ पर देखिए मसाले और पालक बहुत ही अच्छे से मिक्स हो गए हैं। तो इसमें हम जो पालक का पेस्ट वाला पानी है इसी में हम डाल देंगे। और अगर आप और ज़्यादा पानी डालना चाहते हैं आप अपने अनुसार इसमें पानी और डाल सकते हैं। इसमें अब हम नमक डालेंगे और इसे हम ऐसे और साथ ही में इसमें फ्राई किया हुआ आलू और मटर डालेंगे। तो बस इन सारी चीज़ों को हम तीन मिनट और पकाएंगे। तो यहाँ पर देखिए तीन मिनट हो गया है और ये पालक बनके रेडी है। तो इसमें हम थोड़ा सा जायकेदार बनाने के लिए इसमें हम देखिए देसी घी का छौंका लगाएंगे।
आधा चम्मच जीरा डालेंगे और दो लाल मिर्च डालेंगे और एक दो तेज पत्ता डालेंगे। तो बस इसे गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो बस अब हम देखिए छौंका लगा देते हैं। अभी पनीर रेडी हो गया है, एकदम टेस्टी लाजवाब। खाकर एक बार इस तरीके से ट्राई कर लेंगे ना तो फिर हमेशा इसी तरीके से बनाएंगे। तो चलिए इस रेसिपी को आप सब ज़रूर बनाइएगा और हाँ, इसे एक बार आप चावल के साथ ज़रूर खाइएगा, काफ़ी टेस्टी लगता है। तो चलिए हमारे चैनल को आप सब सब्सक्राइब करिए और फिर आप सबसे मिलते हैं किसी अच्छी वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। अभी के लिए नमस्कार।